Hello everyone, welcome to class number 6 of the chapter database systems. So आज के क्लास का हमारा डिस्कशन का टॉपिक है Components of database system. और जैसे कि ऑलरेडी हम DATABASE SYSTEM के बारे में पढ़ चुके हैं कि DATABASE SYSTEM एक कंप्यूटराइज्ड डाटा स्टोरेज अप्रोच है, जिस तरह के डाटा स्टोरेज अप्रोच को यूज करके हम DATABASE के फॉर्म में डाटा को स्टोर करके रख सकते हैं। और DATABASE क्या है? Database is the collection of related data to which data are stored either in the form of tables or in the form of files. So आज के क्लास में हम डिस्कस करेंगे डिफरेंट कंपोनेंट्स के बारे में DATABASE SYSTEM का। तो चलिए शुरू करते हैं डिस्कशन। जैसे कि पर्टिकुलर DATABASE को हम कैसे क्रिएट करते हैं। Database is created by the collection of related data which are stored mainly in the form of table. Okay, so tables are created mainly by taking related records, and records are created mainly by taking related fields, and fields are created by taking related data. Data को लेके बनता है Field, Field को लेके बनता है Record, records को लेके बनता है Table और फाइल, फिर टेबल्स को लेके बनता है DATABASE. तो DATABASE SYSTEM को यूज करके जबकि हम DATABASE के फॉर्म में डाटा को स्टोर करके रखते हैं, तो इन सारे कंपोनेंट्स के बारे में, इन सारे टर्म्स के बारे में हमें जानना जरूरी है। तो चलिए शुरू करते हैं डिस्कशन। फर्स्ट हम जानते हैं डाटा के बारे में। डाटा के बारे में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। डाटा क्या है? Data are raw facts that can not identify an object uniquely. Data एक नॉर्मल सिंपल वैल्यू है जिसको यूज करके कोई भी ऑब्जेक्ट को हम यूनिकली आइडेंटिफाई नहीं कर सकते। जैसे कि किसी का नाम या फिर कोई एक नंबर, कोई एक सिंबल, जिसको यूज करके हम किसी को भी यूनिकली आइडेंटिफाई कर सकते हैं क्या? नहीं, तो उसको हम बोलेंगे data. So data is a plural form of the Latin word datum. Datum word से आया है डाटा। एक लैटिन वर्ड है डाटम, उसका प्लूरल फॉर्म है डाटा, डाटम वर्ड से आया है डाटा। ओके, सो डाटा को हम कैसे कलेक्ट करते हैं? Data are collected by systematic survey और review on a particular activity. जैसे कि कोई भी पर्टिकुलर कॉलेज में स्टूडेंट का डाटा मुझे कलेक्ट करना है तो कैसे कलेक्ट करूंगा? सर्वे करके, एक एक स्टूडेंट को बुला के उनका नाम, उनका रोल नंबर, उनका मोबाइल नंबर, उनका एड्रेस, ये सब मैं डाटा को अरेंज करके रखूंगा। ओके, सिस्टमेटिक सर्वे द्वारा अरेंज कर सकते हैं या फिर रिव्यू करके। जैसे कि कोई स्टूडेंट एग्जाम दे रहा है, उसका मार्क इस एग्जाम में कम है, दूसरे एग्जाम में उसका मार्क ज्यादा है, तो रिव्यू करके भी हम क्या कर सकते हैं, डाटा को स्टोर करके रख सकते हैं। तो डाटा हम कलेक्ट कर सकते हैं सिस्टमेटिक सर्वे के द्वारा या फिर रिव्यू करके। Okay, so data can be represented by name, number, symbol और कैरेक्टर एक्सेट्रा। एग्जाम्पल जैसे कि सुनील, 7, डॉलर साइन, ऐसे कोई भी नेम, कोई भी नंबर, कोई भी सिंबल को इंडिविजुअली हम बोल सकते हैं डाटा। नेक्स्ट आते हैं Field. ओके, सो Field क्या है? Field is a collection of related data. Related data के कलेक्शन को हम Field बोलते हैं। रिलेटेड डाटा मतलब क्या? सपोज एक पर्टिकुलर कॉलेज में बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, तो स्टूडेंट का नेम रिलेटेड डाटा है, सबका नेम एक रिलेटेड डाटा है, तो उनको अगर हम एक जगह पे अरेंज करके रखेंगे उसको हम क्या बोलेंगे? Field. ओके, जैसे कि देख सकते हो रोल नंबर, तो यहाँ पे चार स्टूडेंट्स का रोल नंबर है, चारों के चारों सेम टाइप के Data है, रिलेटेड Data है, रोल नंबर्स वाले Data है। ये चार नेम चारों सेम टाइप के Data है, रिलेटेड Data है। तो रिलेटेड Data को अगर एक जगह पे हम अरेंज करके रखते हैं तो उस पर्टिकुलर Data का जो नाम होता है उस नाम को हम बोलते हैं field. Okay, it represents the column of the table. Simple तरीके से अगर बोले, Table आप सब जानते हो, Table बनता कैसे है, रोज एंड कॉलम्स को लेके। तो हर एक कॉलम को हम एक एक Field बोल के बोल सकते हैं, क्योंकि हर एक कॉलम में हम क्या करते हैं, रिलेटेड Data को रिप्रेजेंट करते हैं by giving a field name. Okay, जैसे कि रोल नंबर्स को हमने यहाँ पे रिप्रेजेंट किया है रोल Field नेम प्रोवाइड करके, नेम को रिप्रेजेंट किया है नेम Field नेम यूज करके, मार्क को रिप्रेजेंट किया है मार्क Field नेम यूज करके, एंड एड्रेस को रिप्रेजेंट किया है एड्रेस Field नेम यूज करके। Okay, so a field is the smallest unit of records of a table. तो Record किसको हम बोलते हैं? ओके, जैसे कि ये अगर एक Table है, Table में रो किसको बोलते हैं? ये एक एक रो है, 1 AA 20 SBP, ये क्या है? ये एक रो है। तो वैसे कितना रो है हमारे पास? चार रो है। ओके, हर एक रो का एक स्मॉलेस्ट यूनिट या फिर स्मॉलेस्ट पार्ट क्या होता है? Field. ओके, ये चार Field के वैल्यूज को लेके एक Record बनता है। तो यहाँ से सिंपल तरीके से हम ये इमेजिन कर सकते हैं, ये जान सकते हैं कि Record बनता कैसे है, रिलेटेड फील्ड्स को लेके, रिलेटेड फील्ड्स के वैल्यूज को लेके बनता है record. Okay, so the total number of fields of a table is called as arity. एक पर्टिकुलर Table में जितने नंबर ऑफ कॉलम्स हैं या फिर जितने नंबर ऑफ फील्ड्स हैं उसको हम बोलते हैं एरिटी। ओके, तो कितना नंबर ऑफ Field है? चार, रोल, नेम, मार्क, एड्रेस, चार Field है, तो arity is equals to 4। Then आएंगे Record और tuple. So what is record? A record is a collection of related field. जैसे कि रोल नंबर का एक वैल्यू, नेम का एक वैल्यू, मार्क का एक वैल्यू, एड्रेस का एक वैल्यू लेके बना एक Record. ओके, सो यहाँ पे हमने Record बनाया कैसे? रिलेटेड फील्ड्स के वैल्यूज को लेके। ओके, तो सिंपल तरीके से हम बोल सकते हैं record is a collection of related field, और इन्हीं रिकॉर्ड्स को हम क्या बोलते हैं? Row. The row of a table is called as record. इनको हम टपल्स भी बोलते हैं DATABASE SYSTEM में। Okay, so the total number of records of a table is called as cardinality. तो टोटल नंबर ऑफ रिकॉर्ड्स यहाँ पे कितने हैं? चार स्टूडेंट्स के Record है, ये तो Field नेम है, इसको छोड़ दो। बाकी कितना Record बचा, बाकी कितना रो बचा? चार। So the cardinality is equals to 4। Okay, record क्या है पता चला? अभी देखो इन रिकॉर्ड्स को लेके ये चार रिकॉर्ड्स हो गए, रिलेटेड रिकॉर्ड्स है। ये चार रिलेटेड रिकॉर्ड्स को लेके हमने क्या बनाया? Table. Okay, a collection of related records is called as file और Table. ओके, तो यहाँ पे चार स्टूडेंट्स का सेम टाइप का रिलेटेड रिकॉर्ड्स हैं, उन रिकॉर्ड्स को लेके हम बनाते हैं क्या? उन रिकॉर्ड्स को लेके हम बनाते हैं टेबल्स या फिर files. Okay, a table is a collection, a table is a relation consist of rows and columns. अगर Table के फॉर्म में हम Data को स्टोर करके रखते हैं तो उसमें रो एंड कॉलम्स के फॉर्म में Data को स्टोर करके रखते हैं। रोज को हम बोलते हैं Record एंड कॉलम्स को बोलते हैं Field. तो Table में नॉर्मली हम Data को किस फॉर्मेट में स्टोर करके रखते हैं?
2D matrix. Mathematics में पढ़े होगे, मैथमेटिक्स में जानते होगे 2D matrix के बारे में। ओके, तो एक 2D matrix के फॉर्मेट में, रो एंड कॉलम्स के फॉर्मेट में हम क्या करते हैं, टेबल्स में Data को स्टोर करके रखते हैं। किस तरह का Data? रिलेटेड रिकॉर्ड्स वाला Data. रिलेटेड रिकॉर्ड्स को लेके हम Data को आइदर फाइल्स और टेबल्स के फॉर्म में स्टोर करके रखते हैं। अगर टेबल्स के फॉर्म में स्टोर करके रखते हैं तो टेबल्स में Data को रोज एंड कॉलम्स के फॉर्म में स्टोर करके रखते हैं। रोज को बोलते हैं रिकॉर्ड्स एंड कॉलम्स को बोलते हैं Field. जो कि जबकि रोज एंड कॉलम्स के फॉर्म में Data को स्टोर करके रखते हैं तो 2D matrix में भी हम रोज एंड कॉलम्स के फॉर्म में Data को स्टोर करके रखते हैं। तो सिंपल तरीके से बोल सकते हैं Table एक 2D matrix की तरह रिप्रेजेंट होता है। उसके बाद आते हैं DATABASE. DATABASE सिस्टम को यूज करके हम DATABASE के फॉर्म में Data स्टोर करते हैं। So database is the collection of related tables, files और relations is called as database. Okay, so the collection of related data simple तरीके से बोल सकते हैं, मतलब जो टेबल्स के फॉर्म में हम Data स्टोर करके रखते हैं या फिर फाइल्स के फॉर्म में जो Data स्टोर करके रखते हैं, वो सारे Data अगर एक दूसरे के साथ प्रॉपर तरीके से रिलेटेड हैं, ओके, तो वहां पे उस कलेक्शन ऑफ Data को हम बोलते हैं, रिलेटेड Data को, कलेक्शन ऑफ रिलेटेड Data को हम बोलते हैं DATABASE. सो DATABASE हम यूज कब करते हैं, DATABASE के फॉर्म में Data को हम स्टोर कब करते हैं? अगर हमारे पास स्मॉल अमाउंट ऑफ Data है तो file based system is much enough for storing the data in our computer system. But if we have huge amount of data, if we have large amount of data, okay, if we have some secret data, then we can use a database system to store the data in the form of database. So a database is a collection of huge amount of data stored in tabular format. Database collection है huge amount of data का, जहां पे mainly हम data को tabular format में ही store करके रखते हैं, proper way में arrange करके। So पता चला क्या है different components database system का, और क्या क्या components को लेके एक database के form में हम data को store करके रखते हैं, जिसके बारे में आज के क्लास में हमने डिस्कस किया। नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे ऐसा और कुछ टॉपिक्स के बारे में। आज के लिए इतना ही। Thank you.